नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube channel biology series में। मैं Divya Shukla आज आपके लिए लेकर आई हूँ यूपी पीसीएस के prelims 2015 के General Science के क्वेश्चंस। पिछले के तीन वीडियोस ने में हम लोगों ने RRB एनटीपीसी के कुछ क्वेश्चंस देखे थे जो प्रीवियस ईयर आए हुए हैं। वो वीडियो कंटिन्यू रहेगी, मैं उसकी एक प्लेलिस्ट तैयार कर दूंगी। आज से हम यूपी पीसीएस में भी आए हुए क्वेश्चंस को देखेंगे, सॉल्व करेंगे। तो बिना डिले किए आगे बढ़ते हैं। आज का थॉट आपके लिए, it's going to be hard but hard does not mean impossible. जी हाँ, कुछ चीज़ें आपके लिए मुश्किल हो सकती हैं, कुछ चीज़ों को पाना कठिन हो सकता है, पर कठिन होने का मतलब ये नहीं कि वो चीज़ आपके लिए इम्पॉसिबल है। आप संभव प्रयास करें, लगे रहें, तैयारी करते रहें, जीत आपकी होगी। एक ना एक दिन आपको सफलता हासिल होगी ही। बस इस शब्द इम्पॉसिबल को अपनी डिक्शनरी से निकाल फेंकें। तो वीडियो को लास्ट तक देखें, इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी रीसेंट अपडेट्स हैं वो आपको मिलते रहें। चलिए, आज का पहला क्वेश्चन हमारा, a person with vision defect myopia can see. ठीक है, मायोपिया, मायोपिया हिंदी में क्या कहते हैं इसको? निकट दृष्टि दोष, ठीक है, या शॉर्ट साइटेडनेस भी कहते हैं मायोपिया को। पिछली वीडियोस में हमने देखा था कि अगर कोई पर्सन मायोपिया से सफ़र कर रहा है, मायोपिया है उसे, तो क्या होगा उसमें? जैसा कि नाम ही है शॉर्ट साइटेडनेस, वो पर्सन नियर बाई ऑब्जेक्ट्स को क्लियरली देख पाएगा, पास की वस्तुओं को देख पाएगा। अच्छा, पिछली वीडियोस में हमने ये भी पढ़ा था कि अगर किसी को मायोपिया है, निकट दृष्टि दोष है, तो उसका करेक्शन कैसे करेंगे, किस लेंस का उपयोग किया जाता है, तो कॉन्केव लेंस का उपयोग किया जाता है। ठीक है, अच्छा चलिए आगे बढ़ते हैं। ये कॉन्सेप्ट मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the mirror used by dentist to see the teeth of the patient is. किस मिरर का यूज़ किया जाता है डॉक्टर्स द्वारा, डेंटिस्ट द्वारा? अच्छा, एक चीज़ पहले यहाँ पे देखिए, कॉन्सेप्ट को क्लियर करिए। डॉक्टर अगर किसी मिरर का यूज़ कर रहा है किसी पर्टिकुलर पार्ट को देखने के लिए, मान लीजिए उसको टीथ देखना है, तो वो क्यों यूज़ कर रहे हैं? ताकि उनको जो, अ, पार्ट है, मान लीजिए टीथ है, वो कैसा दिखे, बड़ा दिखे। ठीक है, मतलब उनको कैसा इमेज चाहिए, बड़ी इमेज चाहिए, एनलार्ज्ड इमेज चाहिए।
ठीक है, तो ये खासियत किस लेंस की होती है, किस मिरर की होती है? तो ये खासियत आपकी होती है कॉन्केव मिरर की। जब आपको ऑब्जेक्ट बड़ा देखना हो, ठीक है, तब आप कैसी, अ, कौन से मिरर का यूज़ करते हैं? कॉन्केव मिरर का यूज़ करते हैं, एनलार्ज्ड इमेज जब आपको देखनी हो। वहीं अगर मैं कॉन्वेक्स की बात करूं, कॉन्वेक्स की बात करूं तो कॉन्वेक्स में हमेशा, हमेशा की मैं बोल रही हूँ, हमेशा डिमिनिश्ड इमेज आती है। डिमिनिश्ड का मतलब क्या होता है? छोटी इमेज आएगी, मतलब रियल ऑब्जेक्ट की जो भी साइज़ होगी उससे काफ़ी छोटी होगी हमेशा। कॉन्केव में कुछ चीज़ें हैं, कॉन्केव में बड़ी इमेज भी हो सकती है, छोटी भी दिख सकती है, लेकिन आप ये याद रखें, ठीक है। आइए इसका डिस्क्रिप्शन हम देख लेते हैं, इसको हम अच्छे से देख लेते हैं कि इसके बारे में क्या लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पे यूज़ ऑफ कॉन्केव मिरर है, यूज़ ऑफ कॉन्केव मिरर दिए हुए, आप इसको पढ़ लें ताकि इससे रिलेटेड आने वाले क्वेश्चंस आपसे आपके एग्जाम में गलत ना हो। क्या क्या है? Concave mirrors are used as shaving mirror, shaving करने के लिए, ठीक है, इसी मिरर का यूज़ होता है। टॉर्च में, सर्च लाइट में, या जो गाड़ियों की हेडलाइट होती है वहाँ पे कॉन्केव मिरर्स का यूज़ होता है। फिर यहाँ पे देखिए बात वही लिखी हुई है, used by dentist to get large image of the patient's teeth, ठीक है। फिर in solar furnaces to concentrate heat, मतलब हीट को देखिए कॉन्केव मिरर जो होती है उसे हम कन्वर्जिंग मिरर कहते हैं। लाइट को कन्वर्ज करती है, एक बिंदु पर एकत्रित करती है, ठीक है। तो इसका उपयोग कहाँ पे होगा? सोलर रेडिएशन को कंसंट्रेट करने के लिए, सोलर रेडिएशन को ट्रैप करने के लिए। इसको आप देख लीजिएगा, ये पढ़ लीजिएगा, आप इस नोट्स भी बनाते चलें। देखिए क्वेश्चंस वही हैं, इसी टाइप के क्वेश्चंस आपने RRB एनटीपीसी में भी देखे थे, इसी टाइप के क्वेश्चंस आपको यूपीपीसीएस में भी मिले, मिल रहे हैं। तो आप ये ना सोचें कि ये पेपर कहीं और का है, आप प्रैक्टिस करते रहें। चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। लिखा है which of the following is a plant hormone, निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन है? पहली बात तो हार्मोन क्या होते हैं? हार्मोन वो केमिकल सब्सटेंसेस होते हैं जो हमारी बॉडी में सिक्रीट होते हैं, ठीक है। ह्यूमन में अलग हार्मोन्स हैं, प्लांट में अलग हार्मोन्स हैं। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, अगर आप देखेंगे तो इंसुलिन, थायरॉक्सिन, ईस्ट्रोजन, ये तीनों के तीनों ह्यूमन बॉडी में प्रोड्यूस होने वाले या एनिमल बॉडी में प्रोड्यूस होने वाले हार्मोन्स हैं। जबकि आप देख सकते हैं cytokinin, option number D is the correct answer. Cytokinin एक प्लांट हार्मोन, एक पादप हार्मोन है। कैसे है इसकी विस्तृत जानकारी यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है। A plant hormone that stimulates cell division to grow roots, fruits and branches. कौन है? साइटोकाइनिन। एक बात और जान लीजिए, अगर क्वेश्चन ये आता है कि साइटोकाइनिन का मेन फंक्शन क्या है, तो आप लिखेंगे कोशिका विभाजन या सेल डिवीजन।
कंफ्यूज मत होइएगा, कैसे याद रखेंगे? सी से साइटोकाइनिन और सी से सेल डिवीजन। साइटोकाइनिन जो है वो पादप में कोशिका विभाजन करता है, जिसके वजह से पादप व उसके जो भी पार्ट्स हैं, जो भी भाग है, उनमें वृद्धि विकास होता है। याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। ये बड़ा बढ़िया सा क्वेश्चन है, इसके जो भी कॉन्सेप्ट है उसको समझने की कोशिश करिएगा। लिखा है the temperature of the human body क्या होगा, जो व्यक्ति का जो भी तापमान है शरीर का वो विंटर के साथ क्या डिक्रीज होगा या समर्स के साथ इंक्रीज होगा, बढ़ेगा, गर्मियों में बढ़ जाएगा, या ना ही डिक्रीज होगा सर्दियों में, ना ही इंक्रीज होगा, बढ़ेगा गर्मियों में, या फिर विंटर में बढ़ जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। देखिए एक बात मैं आपको बता दूं, हम जो हैं ह्यूमन बींग्स की अगर मैं बात करूं, क्योंकि यहाँ ह्यूमन बॉडी लिखी हुई है, तो हम ह्यूमन बॉडी के, ह्यूमन के अलावा क्या हमने पूरे मैमल्स को अगर हम समझें, पूरे स्तनधारी प्राणियों को समझें, तो हम होते हैं होमियोथर्म्स। समझिएगा क्या होते हैं, होमियोथर्म। यहाँ पे होमियो शब्द ही बता रहा है एक समान। स्तनधारी प्राणी या पक्षी ऐसे दो वर्ग हैं जंतुओं में जो अपने शरीर का तापमान कांस्टेंट रखते हैं, नियंत्रित रखते हैं। इसको कैसे समझेंगे? मान लीजिए अभी ठंड आ जाए तो क्या हमारे शरीर का तापमान जो है वो क्या ठंड के अनुसार बदलता रहता है, या फिर हम गर्मियों में क्या हमारा तापमान अलग हो जाता है? ऐसा नहीं है। हमारी बॉडी का एक कांस्टेंट टेम्परेचर है जिसको 37 डिग्री सेंटीग्रेड से हम कह देते हैं राउंड अप करके, ठीक। तो ये 37 डिग्री सेंटीग्रेड जो है ये ऐसे ही बना रहता है जीवन पर्यंत। वहीं अगर हम मछलियों की बात करें, अगर हम रेप्टाइल्स की बात करें, तो ये अपना बॉडी टेम्परेचर अपने एनवायरनमेंट के हिसाब से बदलते रहते हैं, ठीक है। तो इनको हम क्या कहते हैं, इनके लिए भी एक अलग टर्म है। चलिए आइए देखते हैं। यहाँ पे देखिए, हम होम्योथर्म है, बॉडी टेम्परेचर कैसी होती है, कांस्टेंट होती है। हमारे वातावरण में अगर तापमान का ज़रा भी उलटफेर हो तो उससे हमें फ़र्क नहीं पड़ता, हमारी बॉडी टेम्परेचर कांस्टेंट रहने वाली है। लेकिन पोइकिलोथर्म का बॉडी टेम्परेचर कैसा होगा, वेरिएबल होगा, ठीक है। एग्जाम्पल में क्या लिखेंगे, होम्योथर्म्स में कौन-कौन आते हैं, मैंने आपको क्या बताया है, बर्ड्स, मैमल्स, स्तनधारी प्राणी और पक्षी। और पोइकिलोथर्म का बहुत अच्छा एग्जाम्पल क्या है, फिशेज हैं, मछलियां हैं, ठीक है, रेप्टाइल्स हैं, फिर एम्फीबियंस हैं। तो देखिए इससे रिलेटेड अगर कोई भी सवाल आता है, आप नोट्स तैयार करें, आप उसको रिवाइज करते रहें, आप क्वेश्चन कोई भी आएगा आप आराम से कर लेंगे, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा। मैं बार-बार कहती हूँ, जो चीज़ आपको नहीं समझ में आती है आप बेझिझक उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, वो चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। अगले वीडियो में वो चीज़ें आपको दोबारा समझा दी जाएंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं।
यहाँ देखिए, the largest amount of fresh water on our planet is, हमारी इस पृथ्वी पर अगर हम बात करें, हमारे इस ग्रह पर सबसे ज़्यादा ताज़े पानी का स्रोत आप कह सकते हैं कहाँ से है? ऑप्शंस को पढ़िए, river, lakes and stream, continental and mountain glacier जो परमानेंट आइस हम कह सकते हैं, या अंडरग्राउंड वाटर। देखिए यहाँ पे largest amount of fresh water पूछ रहा है तो आंसर हो जाएगा C, continental and mount mountain glacier. ठीक है, option C is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखिए क्या लिखा हुआ है, the most important factor contributing to the loss of vulture population in India is. UPPSS में ये क्वेश्चन 2015 में तो आया ही, साथ में 2018 में भी रिपीट हुआ, वो आपको देखने को मिलेगा जब मैं डालती रहूँगी वीडियोस तो आपको दिखेगा। इस क्वेश्चन को ज़रा अच्छे से समझिए कि जो वल्चर हैं, ठीक है, इनका पॉपुलेशन डिक्रीज हो गया और इसका सबसे बड़ा रीज़न क्या था? क्या कोई वायरल इन्फेक्शन फैला उनमें, क्या कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन था, क्या उनके अंदर कोई पेन किलर कैटल में, सॉरी उनके नहीं, कैटल में, कैटल मतलब क्या हो गए हमारे जो गाय भैंस है, क्या इनके अंदर कोई पेन किलर एडमिनिस्टर हुआ, दिया गया, या ईस्ट्रोजन का इंजेक्शन लगा कैटल को? तो पहली बात तो ये समझिए, जो वल्चर है ये क्या करते हैं, डेड बॉडी को खाते हैं। किसको खाते हैं? डेड बॉडी को। ठीक है, स्कैवेंजर है, इनको हम स्कैवेंजर कहते हैं। स्कैवेंजर वो होते हैं जो डेड बॉडी को खाते हैं। चलिए ये बात पता चल गई। फिर देखिए, तो ना इनमें वायरल इन्फेक्शन था, ना इनको कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन था। देखिए होता क्या था, डाइक्लोफिनैक नाम की एक दवा, डाइक्लोफिनैक आपने कई बार सुना होगा, डाइक्लोफिनैक सोडियम पेन किलर की तरह यूज़ होता है, गाय भैंसों को दिया जाता था। ठीक है, तो मरने से पहले जिन कैटल को, जिन गाय भैंसों को पेन किलर दिया गया था ये डाइक्लोफिनैक सोडियम का, और जब वो मर जाते थे और उनकी ऊतकों में कहीं ना कहीं ये केमिकल कंपाउंड था, तो जब इस पे बाज, जब इसे बाज अपने भोजन की तरह लेते थे तो ये देखा गया कि बाज में किडनी फेलियर की शिकायत हुई। देखिए कहाँ का रिलेशन कहाँ से, दवा कौन खा रहा था, कैटल, कैटल को दिया जा रहा था, गाय भैंसों को दिया जा रहा था, लेकिन जब उन पे फीड कर रहे थे वल्चर, तो वल्चर में देखा गया कि वल्चर की क्या हो गई, किडनी फेल हो गई, जिससे उनकी डेथ होने लगी। ऑल्दो ये जो डाइक्लोफेनाक दवा है ये बैंड है, लेकिन फिर भी इसका यूज़ होता था। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, administering pain killers in cattle, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर। नोट्स प्रिपेयर करने के लिए आपके लिए आगे के स्लाइड में दिया हुआ है, देखिए यहाँ पे vultures in India close to extinction, विलुप्त होने की कगार पे हैं, और क्यों हैं, कैटल ड्रग की वजह से। उस कैटल ड्रग का नाम यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है डाइक्लोफिनैक।
ठीक है, समझ में आ गई बात? तो अगर क्वेश्चन किसी भी तरीके से आएगा तो आप कर लेंगे। आपको मेडिकल उसका ड्रग का नाम भी याद होना चाहिए कि किस ड्रग की वजह से ऐसा हुआ था। अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven, the main pollutant in the smoke coming from cigarette is. Cigarette smoking से जो पॉल्यूटेंट आती है उसके केमिकल का नाम यहाँ पे पूछ रहे हैं, तो यहाँ पे option number C correct answer हो जाएगा। देखिए वीडियो को कभी-कभी पॉज भी किया करिए, खुद से सॉल्व करने की कोशिश करिए, फिर उसके बाद मैं तो बताती हूँ आपको, तो जो भी गलत या सही वो चीज़ आपको समझ में आ जाएगी। Next question, pyrheliometer is used for measuring. एक इंस्ट्रूमेंट का नाम दिया हुआ है, इसे क्या मेजर करते हैं? देखिए इससे वेरी हाई टेम्परेचर का मेजरमेंट होता है, और ख़ास करके किसका? ऑप्शन देखिए, sunspot, air temperature, solar radiation या टेम्परेचर ऑफ प्लांट। तो यहाँ पे आंसर होगा आपका सी, सोलर रेडिएशन। ठीक है, इसके लिए जानकारी विस्तृत यहाँ पे दी हुई है। देखिए ये एक, अ, पायरहेलियोमीटर है और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, a pyrheliometer measures the direct component of solar radiance. ठीक है, देख सकते हैं आप यहाँ पे, तो क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार एग्जाम्स में आ चुका है। चलिए ये देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा, which of the following is not correct about ecosystem. Ecosystem के लिए कौन सी जो बात है वो करेक्ट नहीं है, not correct पूछा है, तो हमें इनकरेक्ट बताना है। देख लेते हैं क्या है। It comprises both abiotic and biotic component. भाई सही है, अगर इकोसिस्टम को आप देखिए, इकोसिस्टम, तो इकोसिस्टम के दो कंपोनेंट होते हैं, एक एबायोटिक और बायोटिक। बायोटिक कंपोनेंट कौन-कौन से होते हैं? जो लिविंग होते हैं, और एबायोटिक कंपोनेंट में वो, अ, कंपोनेंट होंगे जो नॉन लिविंग तो होंगे पर उनका असर बायोटिक कंपोनेंट्स पे डायरेक्टली होगा। जैसे एबायोटिक कंपोनेंट में क्या-क्या ले लें, सॉइल ले लीजिए, माउंटेन ले लीजिए, ठीक है, ऐसे कंपोनेंट्स को हम इकोसिस्टम में रखते हैं, तो ठीक है, option A is the correct, यहाँ पे ठीक है। It has its own productivity, ये भी सही है। It is a closed system, देखिए ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, ठीक है, तो हमारा यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, option C is the right answer. Closed system क्या होता है? देखिए दो तरीके के सिस्टम होते हैं, एक होता है ओपन सिस्टम और एक होता है क्लोज्ड सिस्टम। जब, अ, चलिए देखिए, जब क्लोज्ड सिस्टम होगा, जब सिस्टम क्लोज हो जाएगी, बताइए अगर कोई चीज़ क्लोज हो जाएगी तो उसमें से मैटर, जिसे हम द्रव कहते हैं, मैटर या एनर्जी दोनों का आवागमन या एक्सचेंज कहिए नहीं होगा। इसको कैसे समझेंगे आप ज़रा समझिए इसको। जैसे मान लीजिए सन है, ठीक है, तो सूर्य की रोशनी, एनर्जी, सन की जो एनर्जी है वो हमारे तक आती है। अगर यही सिस्टम हम क्लोज कर देंगे तो वो रे हमारे तक नहीं आएगी, या वो जो सन की रेज है हमारे तक नहीं आएंगी, ठीक है। अच्छा, फिर पृथ्वी जब गर्म हो जाता है तो आपने वो चीज़ें पढ़ी है, ग्लोबल वार्मिंग का केस, तो क्या होता है फिर वापस से जो हीट है वो स्पेस में भी जाती है। तो अगर मैं सिस्टम को क्लोज कर दूं तो ये जो एक्सचेंज हो रहा है एनर्जी का या मैटर का कह लें, तो वो नहीं होगा। तो बिल्कुल भी गलत है। इकोसिस्टम एक ओपन सिस्टम है, ना कि क्लोज्ड सिस्टम। कैसा सिस्टम है? ओपन सिस्टम है, ठीक है। यहाँ पे एनर्जी का, मैटर का एक्सचेंज होता है। समझ में आ गई बात आपको? चलिए क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। Which of the following denotes water salinity gradient. इसको समझने के लिए आप ज़रा इस टॉपिक को समझिए, ज़रा पहले आइए आगे के स्लाइड में आते हैं। यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है। यहाँ लिखा हुआ है क्लाइन क्या होता है, पहले आप समझिए समझिएगा कि क्लाइन वो लेयर होते हैं वाटर के अंदर जहाँ पे आपको डिफरेंट प्रॉपर्टी देखने को मिलती है। किसके सापेक्ष में डिफरेंट प्रॉपर्टी देखने को मिल रही है? तो सराउंडिंग वाटर के सापेक्ष में डिफरेंट प्रॉपर्टी देखने को मिलती है। क्या मैंने बताया कि क्लाइन वो लेयर होता है, ठीक है, किसी समुद्र के अंदर मान लीजिए वो लेयर है जहाँ पे डिफरेंट प्रॉपर्टी मिलेगी आसपास के सराउंडिंग वाटर से। अब ये किस पर डिपेंड करता है, मतलब क्या क्या डिफरेंट प्रॉपर्टी, ये डिफरेंट प्रॉपर्टी टेम्परेचर पे हो सकती है, मतलब हो सकता है किसी पर्टिकुलर लेयर का टेम्परेचर आसपास की तुलना में ज़्यादा हो या कम हो। सैलिनिटी यानी कि नमकीन, खारापन। डेंसिटी, डेंसिटी का मतलब क्या हो गया, घनत्व। यहाँ पे और के बाद एक चीज़ रह गई है, वो है केमिकल, ठीक है। कोई केमिकल मान लीजिए किसी पर्टिकुलर लेयर में ज़्यादा है, सराउंडिंग वाटर में कम है, तो उसे हम कहते हैं क्लाइन। अब आते हैं हमारे पिछले स्लाइड पे। क्वेश्चन क्या पूछा है हमसे कि वाटर सैलिनिटी का ग्रेडियंट मतलब खारापन अगर हमें देखना हो तो किस क्लाइन में हम जाके देखेंगे। तो देखिए क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे, टर्म्स देखिए। थर्म, थर्म शब्द किसके लिए होता है अधिकतर, हीट के लिए, तो ये टेम्परेचर वाले के लिए हो जाएगा।
ठीक है, पिक्नोक्लाइन जो है, पिक्नोक्लाइन जो है यहाँ पे डेंसिटी की बात होगी, मतलब समुद्र तल का वो लेयर जहाँ पे डेंसिटी क्या होगी, सराउंडिंग वाटर की अपेक्षा ज़्यादा होगी, घनत्व जो है जल का वो ज़्यादा होगा। कीमोक्लाइन, कीमोक्लाइन में केमिकल की बात हो रही है, लेकिन हमसे आंसर में पूछा है सैलिनिटी, तो एक चीज़ याद रखिए, जब भी शब्द में हेलो टर्म दिखे तो it refers to the salinity. ठीक है, तो हेलोक्लाइन क्या है इसकी जानकारी हमको, मतलब यहाँ पे जो हमारा आंसर होगा वो होगा बी, करेक्ट आंसर है बी। लेकिन इसकी विस्तृत जानकारी के लिए स्लाइड पे आते हैं फिर से। यहाँ देखिए, what is halocline? Halocline are a type of chemocline which means that the chemical makeup of the cline is different from the surrounding water, और वो भी किस केमिकल से? सैलिनिटी की बात करेगी। कौन करेगा? हेलोक्लाइन करेगा। तो मान लीजिए अगर यही क्वेश्चन घुमा के आता है और आपसे अगर टेम्परेचर का पूछता है तो आप थर्मोक्लाइन पे टिक करेंगे, अगर आपसे वाटर डेंसिटी पूछेगा तो आप पिक्नोक्लाइन पे टिक करेंगे, अगर केमिकल पूछा होता, सिर्फ केमिकल, तो केमोक्लाइन होता, लेकिन हमसे पूछ रहा है सैलिनिटी, तो यहाँ का आंसर क्या हो जाएगा? हेलोक्लाइन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इलेवन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, which of the following species is the largest of the toothed whales? Whales ऐसे ही जिनके पास दांत है और वो क्या होने चाहिए? लार्जेस्ट होने चाहिए। ठीक है, largest of the tooth whales कौन से होते हैं? नेक्स्ट स्लाइड पे आइए। यहाँ देखिए स्पर्म वेल, स्पर्म वेल यहाँ पे आप पिक्चर देख सकते हैं, ये वेल है और इसके पास क्या है? दांत है। ठीक है, तो इसका आंसर आज क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option number C is the correct answer, sperm whale. आगे बढ़ते हुए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, नॉर्मल टेम्परेचर ह्यूमन बॉडी की कितनी है? 98 डिग्री फ़ॉरेनहाइट होती है। पहले तो आप ये याद कर लीजिए, अगर फ़ॉरेनहाइट के टर्म्स में पूछता है कि नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर कितनी होगी तो 98 डिग्री फॉरेन, 98.4 डिग्री फ़ॉरेनहाइट। इसको टेम्परेचर में कैसे व्यक्त करेंगे? तो टेम्परेचर में हमें पता होता है भाई 37 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए, लेकिन ऑप्शन में देखिए, ऑप्शन में क्या किया है? 40.16, 36.89, 35.72, 32.36। देखिए 37 डिग्री सेंटीग्रेड जो हम लिखते हैं वो राउंड अप करके लिखते हैं, तो एग्जैक्ट वैल्यू यहाँ पे पूछ रहा है, एग्जैक्ट वैल्यू क्या हो जाएगी? 36.89। आपको दिख रहा होगा यही क्लोज है किसके? 37 डिग्री सेंटीग्रेड के। दूसरी बात, कोई और तरीका जिससे हम ये निकाल से निकाल सकते हैं, तो आपको फॉर्मूला याद होगा, C by five is equal to F minus thirty two by nine. यहाँ पे एफ फॉरेनहाइट की वैल्यू आप रखेंगे, सॉल्व करेंगे, आपको आंसर मिल जाएगा। ठीक है, तो दो चीज़ें आपने क्या क्या सीखी कि अगर फॉरेनहाइट के टर्म्स में पूछता है तो कितना 98.4, सेल्सियस में पूछता है तो राउंड अप करके 37 डिग्री सेल्सियस, और वरना जो करेक्ट है वो कितना है 36.89।
ठीक है, आई होप आपको समझ में आ रहा है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, When a doctor tells a person that he or she has been suffering या suffering from tetraplegia plagia, it means he or she is suffering from paralysis of. यहाँ पे देखिए टर्म पकड़िए, अगर आपको ये भी नहीं पता क्या होता है टेट्राप्लाजिया तो आप ये देखिए टेट्रा लिखा हुआ है और टेट्रा शब्द क्या बताता है, टेट्रा का मतलब होता है फोर, ठीक है, पैरालिसिस की कंडीशन है ये। यहाँ पे क्या होगा, मेरे ख्याल से यहाँ पे करेक्ट आंसर होना चाहिए आंसर नंबर डी, ठीक है, D is the correct answer. D में क्या कह रहा है कि both hands and both legs, चार हो गए ना, तो जो पैरालिसिस है वो दोनों हाथों में होगी और दोनों पैरा, पैरों में भी होगी। हाँ वो अलग बात है, पार्शियल भी हो सकती है पैरालिसिस, फुल्ली भी हो सकती है, लेकिन चारों की बात होगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये तो एक छोटे बच्चे का क्वेश्चन, उम्मीद है आप सभी को पता होगा। The disease caused due to deficiency of iron की कमी से होने वाले रोग का नाम बता दीजिए। कल ही आपने पढ़ा था पिछली बार की स्लाइड्स में, क्या कलर ब्लाइंडनेस, वर्णांधता एक अनुवांशिक बीमारी है। नाइट ब्लाइंडनेस विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग। टीबी क्या है? टीबी एक बैक्टीरियल डिजीज़ है, ट्यूबरकुलोसिस, ठीक है। किस बैक्टीरिया से होता है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। पता चलेगा आपको आगे की स्लाइड्स में हम पढ़ेंगे, लेकिन हमारा जो क्वेश्चन कह रहा है वो आयरन की डेफिशिएंसी पूछ रहा है, तो क्या हो जाएगा? एनीमिया, ठीक है, क्या हो जाएगा? Anaemia is the correct answer, option number C. आगे बढ़ते हैं। आज का आपके लिए क्वेश्चन, आप वीडियोस तो देखते हैं पर आंसर आप कमेंट बॉक्स में नहीं लिखते। कल सिर्फ दो स्टूडेंट्स ने आंसर दिया, अंकित राजपूत जी का आंसर सबसे पहले आया था, उसके बाद धीरज जी का आंसर आया। आप आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिए और उसके बारे में आप जो भी जानते हैं, उससे रिलेटेड जो भी चीज़ें आपको पता है, आप प्लीज़ लिखें उसे, उससे आपकी प्रैक्टिस बनी रहेगी। क्या क्वेश्चन है आज का? Which of the following is a semiconductor? इसमें से आपको सेमीकंडक्टर या अर्धचालक बताना है कौन सा है, और साथ में और कौन-कौन से अर्धचालक आप जानते हैं, आप उनके बारे में बताएं, ठीक है। तो ये पंद्रह क्वेश्चन हमने आज डिस्कस किए। नेक्स्ट वीडियो कल आएगी। कल आप प्रिपेयर्ड रहिएगा एक हफ्ते के करंट अफेयर्स के साथ। कल मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगी उसमें एक हफ्ते के करंट अफेयर्स होंगे, मतलब फर्स्ट मई से लेकर आपको सिक्स्थ मई आज तक के करंट अफेयर्स के क्वेश्चन होंगे इम्पॉर्टेंट। आप तैयारी किए रहिएगा, वीडियो को एक प्रैक्टिस की तरह लें और हर वीक में हम यही करेंगे कि वन वीक का हम करंट अफेयर देखेंगे, ठीक है। तो कल के वीडियो के लिए रेडी रहिए and thank you for watching the video. Stay blessed.